हेलो फ्रेंड्स कैसे हो जी के 2020 यूट्यूब चैनल में आपका हर्दिक स्वागत है और आपको यहाँ डैली करंट अफेर का एक वीडियो मिलता है और यदि आपने एक साल तक के लिए हमारे करंट अफेर वीडियो की देखने की आदत बना ली तो मान करके चलिए आपका एक स 2020 चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए बाजू में बेल आइकन है उसे प्रेस कीजिए क्योंकि आने वाले हरेक वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहे और आज की वीडियो के क्वेश्चन की पीडियो फाइल नीचे डिस्क्रिप्श जिसका हाल ही में उद्गाटन किया गया है बांगलादेश की कैपिटल ढाका में यानि कि इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है और बांगलादेश की बात आती है तो तीनों तरफ से गिरा हुआ हमारा यब बांगलादेश भारत की सरहत से जुड़ा हुआ है तो ये देखे अंतराष्टिय लोक महत्षव के पाँचवे संस्क्रण का उद्गाटन किस ने किया वो भी तो एक क्वेशन बनता है तो बांगलादेश के सुचना मंत्री जिसका नाम है डॉक्टर हसन महमुद इसने इस पाँचवे संस्क्रण का उद्गाटन किया और यहां आप ओफिसल लोगों भी देख सकते हैं यह ढाकाई में आयोजित हुआ है अंतराष्टिय लोक महत्षव तो इसी से जुड़ा एक और क्वेशन कि समारों में मुख्य अतिथी कौन रहे तो बांगलादेश के विदेश मंतरी डॉक्टर एक अब्दूल मॉमेन इस समारों के चीफ ग्यास्टर है तो दोस्तो एक क्वेशन से रिलेटेट जो इंपोर्टन बात थी वो मैंने बात आई आपको यदि बात अच्छी लगती है तो लाइक करना मत भूलिएगा दूसरा क्वेशन हाल ही में भारत बांगलादेश के पहले क्रिकेट टेस्ट मेंच में कीस बल्लेबाज ने दोहरा शतक लगाया तो हाल ही में भारत के लिए काफी अच्छी खबर आ रही है और हमने पहले टेस्ट में विज्जे हासिल की है और उसी में हमारे एक नए बल्लेबाज जिसका नाम है मयंक अगरवाल और मयंक अगरवाल ने इस पहले टेस्ट में दोहरा शतक लगाया यानि कि इस क्वेशन का भी आप्शन सही है और भारत ने महाज एक पारी और 103 रनों से बांगला देश को मात की और इस से जुड़ा एक और महत्व पुरुनब क्वेशन कि 12 शतक लगाने वाले मयंक अगरवाल को मैन ओब द मैच घोशित किया गया किसको मयंक अगरवाल को और दूसरे मैच के बारे में यह पहली बार ऐसा हो रहा है कि डे नाइट टेस्ट मैच खेला जाएगा कहाँ पर कोलकता में तो यह देख कौन सी गेंसे गुलाबी रंग की गैंद से अगला क्वेशन अठारवा गूट निर्पेक्ष आंदोलन शिकर सम्मेलन की इस देश में आयोजित किया जाएगा तो यानि कि हाल ही में आयोजित किया गया है अठारवा गूट निर्पेक्ष आंदोलन जीसकी नीव हमारे भार जवारलाल नेहरु जी ने रखी थी और इसका अठारवा संस्क्रन हाल ही में आयोजित किया गया है अजरबैजान में इसलिए इसक्वेशन का डी आप्शन सही है और यहां बात करते हैं गुट निरपेक्ष आंदोलन शिकर सम्मेलन की तो जब शीत युद का दोर था और हमार एक तरफ अमरिका और दूसरी तरफ रशिया दोनों के बित जो यह शीत युद का दोरा था उसी समय हमारे भारत देश के पहले प्रैम मिनिस्टर जवारलाल नेहरु और उसी के साथ इसने मिलकर इस गुट निरपेक्ष सम्मेलन का आयोजन किया तो यह देखिया वर्स 1961 में बैल ग्रेड में भारत के प्रतम प्रदान मंतरी जवारलाल नेहरु ने युगोसलाविया किया के जोसेप ब्रोज टीटू इन दोनों ने मिलकर यह जमाल अब्दूल नासीर और इंडोनेशिया के सुकारणों के साथ मिलकर गुट निरपेक्ष आंदोलन की स्थापना की त चौथा कोशन नियाय मोर्ती अकिल अब्दूल हमिद कूरेशी किस उच नियाया लईक के मुख्य नियाय दिश बने तो हाल ही में जब कंस्टिटूशन की लिहाद से आपके लिए काफी महत्वपूर्ण है किसी भी स्टेट के चीफ हाई कॉर्ट के चीफ जस्टिस कौन नि पूरा उच नियाय लईक के नियाय दिश के रुप में शपत लिया है यहाँ आप देख सकते हैं त्रीपूरा के राज्यपाल और शपत कौन दिलाते हैं किसी भी हाई कॉर्ट के चीफ जस्टिस को शपत दिलाते हैं उस राज्य के गवर्नर यानि कि हाल ही में रमेश बैस इस अकिल कुरेशी को शपत दिलाई और यहाँ आप इमेज के जरिया आसानी से समझ सकते हैं तो हाल ही में त्रीपूरा हाई कोट की बात आती हैं तो यह देखें कि राज्यपाल रमेश बैस ने अगर तला के पुराने राजबवन में एक समारों में उन्होए पत की शपत दिलाई और यहाँ देख सकते हैं अकिल कुरेशी और बात आती हैं त्रीपूरा के तो त्रीपूरा के हाल ही के सीम कौन है विपलब कुमार देव और नियाए मूर्ति कुरेशी को 8 नवंबर को त्रीपूरा का मुख्य नियाएधिश नियूक्त किया गया था और यहाँ दे तो इस तरह का विजय दिवस मनाया जा रहा है हर साल विजय दिवस मनाया जाता है रूस द्वारा और उसी में चीफ गेस्ट के रूप में आमंत्रित किया है व्लादी मिर पूतिन ने हमारे भारत के प्राइम मिनिस्टर नरेंदर मोदी को यानि कि अगले साल जब विजय केपिटल ब्राजिलिया में जब यह ब्रिक शिकर सम्मेलन आयोजित किया गया उसमें यह नियोता दिया गया है तो प्रादान मंत्री मोदी ने 2020 में रूस के विजय दिवस समारों में भाग लेने के लिए रूसी राष्टपति के निमंतरन को भी स्विकार कर लिया है और ए आगे बढ़ते हैं उसकी बात हम आगे करेंगे चटा कुशन हाल हिमे राष्ट्रिय प्रेस दिवस अधीन अगया गया तो हर साल नेश्नल प्रेस टोwhy कल ही मनाय गया यानिकि 16 नवंबर को हर साल नेश्नल प्रेस डे मनाया जाता है इसलिए इस प्रेस का सी और यह और हम बा हर साल 16 नवंबर को मनाया जाता है तो इससे रिलेटेड हिस्ट्री क्या है 16 नवंबर 1966 को भारतिया प्रेस परिशत की स्थापना हुई थी और इस अवसर पर हाल ही में हमारे उपराष्टपती एम वेंके या नाइडू जी ने उतक्रिष्ट कार्य करने के लिए पत्रकारों को पुरस्कृत भी किया और यहाँ देख सकते हैं हमारे वाइस प्रेसिडेंट एम वेंके या नाइडू अन्य पत्रकारों को पुरस्कृत करते हुए साथवा क्वेशन हाल ही में किस देश में राष्टपती चुनाव के लिए मतदान संपन हुआ यू मान लिजिए कि आज ही राष्टपती का जो नतीजा आया है और कल ही वहां राष्टपती के लिए मतदान हुआ था और इस चुनाव हाल ही में आयोजित किया गया है स्रीलंका में इसलिए हमारे दक्षिन में स्थीत स्री लंका में नए राष्टपती भी बन गये है और इसलिए इस क्वेशन का ओप्षन सही है तो स्री लंका के नए राष्टपती कौन बने क्योंकि हाल ही में जब चुनाव हुआ तो स्री लंका में आठवे राष्टपती ही चुनाव के लिए 80% मद्दान दर्ज किया गया और हाल ही में गोत बाया राजपक्षे नाम मोस्ट इंपोर्टन है दोस्तों याद रखेगा गोत बाया राजपक्षे एक सेवा निवरुत सैनिक है जो हाल ही में यह चुनाव जीत गए है और स्री लंका के नए प्रेसिडेंट बने है कौन गोत बाया राजपक्षे तो उनके बड़े भाई जो महिंदा राजपक्षे थे वो भी राष्टपती के रूप में पदबार सं पती आठवा कुशन इटली के किस शहर में बाढ की वज़ा से आपातकाली स्थीती की घोशना कर दी गई तो बाढ आई है और यह जलवायू परिवर्तन नहीं है तो क्या है क्लाइमेट चैंज की जो बुरा असर है हो हमारे प्रिथ्वी पर दिख रहा है और उसी में इटल पत्चास साल का रेकर्ड तोड़ दिया है तो यह काफी मोस्ट इंपोर्टन बात है लेकिन दुख दायक है इसलिए इस क्वेशन का भी आप्शन सही है और मैं बात करता हूँ इटली की तो यहां आप इमेज में भी देख सकते हैं क्या बात सामने आई इटली का सू विख् कालिन की घोशना कर दी थी और शहर के गिर जाकर दुकान और मकान सब जल्मगन हो गए और पिछले पच्चास वर्षों में पहली बार ऐसी भयानक बाढ़ आई है और इसलिए आपको वेनिस और इटली का नाम याद रखना है नवा क्योशन किसने इंडिया स्किल्स 2020 प्रतियोगिता के लिए ऑनलाइन पंजी करन शुरू करने की घोशना कर दी है तो हर साल यह इंडिया स्किल 2020 हाल ही में अगले साल आयोजित होने वाला है और उसी की पंजी करण की हाल ही में शुरुआत हो गई है तो यह आयोजित किया जाता है कौशल, विकाश और उद्यमिता मंत्रा लईद्वरा इसलिए इस क्वेशन का D option सही है और हम बात करते हैं इंडिया स्किल 2020 की तो आप यहां ओफिशल लोगों भी देख सकते हैं इंडिया स्किल्स जो 2020 कहां आयोजित होने वाला है केराला में और इसमें जो विजेता खोशित होगे वो चाइना में जाने के लिए हकदार होंगे तो इंडिया स्किल्स के विजेताओं को वर्ष 2021 में चीन में आयोजित होने वाली व्र्ष लोगों लोगीता में देश का प्रती निधित्वक करने का मौका बिलेगा और पिछले साल ही आयोजित किया गया था यानकी हाल ही में वशल्डर स्किल्स इंटरनेशनल 2019 में भाग लेने वाले कूल 63 देशों में से भारत कौन से रेंग पर रहा था तिरोवे स्थान पर रहा था और उसी में भारत ने तक्रिबन 15 मैडल भी हासित किये थे और उसी में एक गॉल्ड और सिल्वर भी शामिल था यानि कि स्कील में हमारा इंडिया काफी आगे बढ़ता हुआ नजर आता है दस्वा क्वेशन हाल ही में नई दिल्ली में आदी महत्सव का उद्खटन किस ने किया तो आदी महत्सव का हाल ही में दिल्ली में उद्खटन किया गया है हमारे ग्री मंत्री अमिच शाह ने उद्खटन किया है इसलिए इस क्वेशन का एक आप्शन सही है और हमारे आदी महत उत्सव है वो किस से जुड़ा हुआ है वो 16 नवंबर से लेकर 30 नवंबर तक चलेगा और यहां आप देख सकते हैं आदी महुचव 2019 जिसका काटन किस ने किया है हमारे ग्री मंतरी अमित शाह ने तो यह देखे उत्सव में जन जातिया संस्कृती शिल्पकला भोजन 27 राज्यों से तक्रीबन 1000 से अधिक जन जातिया शिल्पकार हिस्सा ले रहे है यानि कि हमारे जन जातिया संस्कृती को बढ़ावा देने के लिए यह आयोजन किया गया वो काबिलेदाद है और अच्छी पहल है 11 प्रदेश में लांच हुए नाडु नेडु कारियकरम का सबंध किस से है तो हाल ही में यहां देख सकते हैं आंडर प्रदेश के CM कौन है Y.S. जगन मोहन रेड़ी जिसने हाल ही में एक योजना लांच की है जिसका नाम है नाडु नेडु कारियकरम और वो रिलेटेड है में सुधार के लिए इस कुशन का ये ओप्शन सही है और इसी नाडू नेडू योजन्या के तहत एक से छे कक्षा तक इंग्लिश में पढ़ाई भी की जाएगी और वहां प्राइमरी स्कूलों में शिक्षा का सुधार करने के लिए जो फिजीकल एक्विपमेंट है वो भी पुरा कर दिया जाएगा तो इसका उद्देश्य क्या है सरकारी स्कूलों का काया कल्प करना है तथा इन्हें प्रतीस परधा संस्थानों के रूप में परिवर्तन करना इस उद्देश्य से ये नाडा नेडू योजना लांच की गई है और विद्द्यालयों में स्वच वातावरान, पेजल, फरनीचर, श्यामपट, शोचालय, इत्यादी की सुविधा सुनिचित की जाएगी और इस योजना के लिए 12,000 करोर रूप्य का बजट भी आंध्रप्रदेश सरकार ने रखा है और यहां देख सकते हैं आंध्रप्र 2019 कार्यक्रम में गॉल्डन लिफ आवर्ड से किसको सम्मानित किया गया तो जब हाल ही में निदर लेन में यह आयोजित किया गया टैब एक्सपो 2019 और उसी में हमारे भारत के भारत के तंबाकू बॉर्ड ओफ इंडिया ने इस तरक के गॉल्डन लिफ आवर्ड जित लिया ह इसलिए इस question का सी option सही है तो तंबाकू board of India ने जीता है तो यह image में देखे वो हाल ही में यह golden leaf नाबक award ग्रहन किरती हुई तो तंबाकू board के कार्यकारी निदेशक के सुनिता को यह पुरसकार प्रदान किया गया है और यह पुरसकार वर्ष 2019 के लिए सबसे प्रभाव शाली सार्वजनिक सेवा पहल शुरू करने की स्रेयनी में दिया गया है आगे पड़ते हैं अगले question के और हाल ही में ब्रह्म पुत्रपुषकरम उत्सव का आयोजन की स्राज्य में किया गया तो यहां देख सकते हैं आप हाल ही में ब्रह्म पुत्रपुषकरम उत्सव का आयोजन जो भारत की 12 महत्वपुर्णा नदियों से सबंदित है नमामी ब्रह्मपुत्र उत्सव के बाद यह असम का दूसरा सबसे बड़ा उत्सव है यहां पांच दिवसिय उत्सव है जिसमें असम की कला विरासत और संस्कृति को प्रदर्शित किया जाता है और कब तक चलेगा य जुड़ा हुआ है असम स्टेट चवद्वा क्यूशन हाल ही में कीस जिल में लगबग 10,000 पक्षियों की मौत हो गई है और यहां जो आप काले-काले स्पॉर्ट देख रहे है वो कोई स्पॉर्ट नहीं है बलकि यह मरे हुए पक्षि है और तकरीबन 10,000 पक्षियों की मौ हो गई है बहुत ही परियावरन के लिए चिंता का विशय और क्लाइमेट चेंजिज में और हमारे मानव हस्तक्षियों के कारण जो यह नुकसान हुआ है प्रकृति का इतना बड़ा तो वो काफी चिंता का विशय और यह हुआ है हाल ही में राजस्थान में स्थीत सांबर जिल में इसलिए इस क्वेशन का सी ऑप्शन सही है और क्यों मौत हो गई है पक्षियों की वो भी एक क्वेशन है आपके दिवाग में मैं सोचता हूँ कि चल रहा होगा तो यह देखे हाल ही में राजस्थान की सांबर जिल में लगबग 10 हज़ार पक्षियों की मौत हो मिमारी जीवों के तंत्री का तंत्र को प्रभावित करती है और इसलिए आपको याद रखना है कि क्यों मृत्यू हुई है वोटुलिजम नामक बिमारी से और सांबर जिल है वो राजस्थान राज्य में जैपूर के समी पस्थी थे और यह देश की सब से बड़ी खारे पा जा सकता है ठीक है दोस्तों आगे बढ़ते हैं तो कल के वीडियो के क्वेश्चन के हुआ कल मिने आपसे क्वेश्चन पुछा था कि निम्ना में से कौन 2020 के गण तंत्र दिवस समारू में हमारे चीप गेस्ट होंगे तो यहाँ देख सकते हैं आप इमेज में जायर बॉल् और आज के वीडियो का क्वेश्चन ए रहा स्क्रीन पर आज का क्वेश्चन है इसरो ने कब तक चंद्रमा की सतव पर सौफ्ट लेंडिंग के प्रियास की खोशना की है यानि कि अब हमारा इसरो है वो चंद्रयान 3 लौंच करने जा रहा है और हमारे इसरो के हाली के अध् परिशा चलता रहेगा तो हमारे यहां आंसर देना मत भूलिएगा दोस्तों चार यहां मैंने आपको डेट लाइंग दी है और उसी में से सही आंसर देकर आंसर देना है नीचे कमेंट बॉक्स में तो दोस्तों आज का वीडियो कैसा लगा अच्छा लगा तो लाइक किजि तब तक के लिए जैहिन